आप देख रहे हैं YouTube channel Ram Ki Bagiya. दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत और फ्लावरिंग हो रही है और बहुत इन फ्लावर्स की खुशबूदार है, खुशबू बहुत ही ज़्यादा है मतलब इन फूलों की खुशबू बहुत ही बढ़िया और भीनी भीनी है। इस पौधे का नाम है नारंगी। जी हाँ, ये एक नारंगी सिट्रस वैरायटी है। इसको चाइनीज़ नारंगी बोलते हैं। चाइनीज़ छोटा, ये बहुत खट्टी होती है, एक्सट्रीम खट्टी, और इसको ज़्यादातर लोग ऐसे इसको साधारणतः खाना बहुत ही मुश्किल होता है। देखिए, ये नारंगी लगी हुई है और इसमें फ्लावरिंग हो रही, ज़बरदस्त फ्लावरिंग है। ये एक ऐसा पौधा है जो लगातार फ्लावरिंग और फ्रूटिंग करता रहता है। तो आप ये समझ लें, जो ज़्यादा फ्रूटिंग ज़्यादा काम करता है तो उसको ज़्यादा खाना पीना भी चाहिए। तो उसी प्रकार इस पौधे को भी ज़्यादा न्यूट्रिशन चाहिए, खासकर इसको वर्मी कंपोस्ट और माइक्रोन्यूट्रिएंट, पोटास और फास्फोरस और कैल्शियम की मात्रा आप इसको लगातार कंटिन्यूसली थोड़े थोड़े एक एक महीने, डेढ़ डेढ़ महीने पर ज़रूर देते रहें, तभी आप इसकी प्रॉपरली केयर कर सकते हैं। देखिए, इस पौधे में कितने सारे फ्रूट सेट हुए हैं। इस फ्रूट सेटिंग में माहिर है और इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। कि साधारणतः ऐसा कहा जाता है कि इस समय जब आप फ्रूट बन रहे हों तो पानी कम कर दें, लेकिन ये बरसात का मौसम है और हमारा हाथ में पानी नहीं है। फ़िलहाल इसमें पानी जैसा बरसता रहता है वैसा है। अभी इसमें डाल नहीं रहे हम, लेकिन पानी भरपूर है, लेकिन सेटिंग भी चल रही है, एनवायरनमेंट शायद अच्छा है। अगर ज़्यादा गर्मी हो तो फ्रूट की सेटिंग नहीं हो हो पाती है। इसमें ज़बरदस्त सेटिंग है, ज़बरदस्त फ्लावरिंग है। दोस्तों, इस पौधे का डबल और ट्रिपल काम है। एक तो फूल इसके बहुत खूबसूरत और बहुत ही ज़्यादा महकदार हैं। अगर इसका एक बड़ा पौधा आपके पास हो बड़े गमले में, तो आप देखेंगे कि बहुत ज़बरदस्त खुशबू आती है और आपके आसपास जहाँ यह लगा होता है उसके आसपास बहुत ही भीनी भीनी हल्की हल्की खुशबू आती रहती। तो इसमें आप फ्लावरिंग भी पा सकते हैं और साथ साथ ये नारंगी भी पा सकते हैं। और एक बहुत अच्छी बात है कि इस इतनी खट्टी नारंगी होती है कि इसको बंदर भी नहीं खाते हैं और आपके घर में जब ये लगे रहते हैं orange कलर के लोग तो बहुत ही खूबसूरत रहते हैं। दोस्तों, इस प्रकार से आप पाएंगे कि ये पौधा बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही खूबसूरत है आपके टेरेस garden के लिए। देखिए, इसका कोई वास्तव में बहुत ज़्यादा इस फल का उपयोग नहीं है, क्योंकि इसका फल इतना खट्टा होता है कि आप इसको खा नहीं सकते। इसके लिए आप इसकी जेली बना सकते हैं, इसके अचार बना सकते हैं। इस तरह के आप काम सोच सकते हैं कि क्या करना है। और आप इसको अचार, नींबू के अचार में भी डाल सकते हैं। तो आप पाएंगे कि ये इस, ये एक बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम खट्टा हो जाता है। तो आप जब इस, इसको अपने घर में लगाएं तो अपना डिश अपने हिसाब से आप इसकी तैयार कर सकते हैं।
इस पौधे की केयर बिल्कुल नहीं है, लेकिन क्योंकि फ्लावरिंग और फ्रूटिंग लगातार चलती रहती है, साधारणतः बारह महीने चलती रहती है तो इसको न्यूट्रिशन की आवश्यकता हमेशा रहती है। तो इसको न्यूट्रिशन हमेशा देते रहें, न्यूट्रिशन में एनपीके और आप, हम तो इसमें ऑर्गेनिक खाद ही डालते हैं और कोशिश करें कि ऑर्गेनिक खाद ही डालें, क्योंकि इसमें किसी केमिकल खाद की आवश्यकता नहीं होती। बहुत आसानी से ये फ्रूट सेटिंग भी है, इसमें किसी भी हार्मोन्स का प्रयोग भी मत करें, कोई आवश्यकता नहीं है। इसमें प्रॉपरली बढ़िया तरीके से फ्रूटिंग हो, होती रहती है, लगातार होती रहती है, लंबे समय तक तो होती रहती है। इसलिए आप इसको बहुत आसानी से अपने गमले में लगा सकते हैं। दोस्तों, इसको जब कभी-कभी इसमें कीड़ों वीड़ों की जब ज़्यादा बरसात होती है तो आपने देखा होगा पत्तियों में ये कीड़े हल्के हल्के लग जाते हैं, तो आप इसमें नीम ऑयल का छिड़काव कर सकते हैं। लेकिन इस समय जब इस समय जब आप फ्रूटिंग और फ्लावरिंग चल रही है तो कोशिश करिए कि नीम ऑयल का छिड़काव ना करिए, नहीं तो आपकी फ्रूट सेटिंग बहुत प्रॉपर नहीं होता हो पाएगी। और ये भी ध्यान रखिए कि इसमें फंगस ना लगे, क्योंकि फंगस भी लग जाता है और फंगस लगने में आपको इसके में फंगिसाइड कोई अच्छी क्वालिटी का हो उसको छिड़क देंगे तो आपका फंगस की समस्या भी, और ज़्यादातर ये देख कोशिश करिए कि अपने फंगस के लिए फंगिसाइड प्रिवेंटिव छिड़किए, जिससे भी फंगस लगने की व्यवस्था ना हो, क्योंकि एक बार जब फंगस लग जाता है फिर उसके बाद उसको डायबैक या ऐसी स्थिति में किसी पौधे को बचाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, Ram Ki Bagiya चैनल में इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखते रहें, लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। धन्यवाद।